हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार दोबारा से आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। तो दोस्तों, आपने बहुत लोगों का पोर्टफोलियो देखा होगा, आज शेयर करूंगा और बात करूंगा हमारे President of India जी का पोर्टफोलियो, राइट, या इन शॉर्ट आप बोल सकते हो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का portfolio best penny stock under twenty rupees. मतलब इन्होंने कौन कौन से स्टॉक को होल्ड करा हुआ है बीस रुपए के अंदर। तो शेयर करूंगा top four penny stocks, right. और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक पक्का करना, शेयर पक्का करना एंड कमेंट पक्का करना, क्योंकि इसका मैं पार्ट टू भी बनाऊंगा। तो अगर आप चाहते हो कि पार्ट टू बने तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में पार्ट टू कर सकते हो, राइट। और इन जैसे आपको पता बहुत लोगों ने ये जो स्टॉक्स में भी बात करने वाला हूँ Penny Stocks की, बहुत लोगों ने इन्होंने बहुत लोगों ने स्टॉक को होल्ड करा हुआ है एंड लगातार आपकी क्वेश्चन आते रहते हैं इन स्टॉक के बारे में। तो मुझे लगा डेफिनेटली इसके ऊपर तो एक छोटा सा वीडियो हम बना सकते हैं। तो शेयर करूंगा इस वीडियो के माध्यम से chart analysis, profit and loss analysis and future में क्या आपको इन स्टॉक्स में पैसा लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। जैसे आपको पता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पोर्टफोलियो है तो डेफिनेटली जो इसमें रिटर्न होगी वो आपको थोड़ी लेस देखने को मिलेगी, लेकिन हाँ जो इसमें डिविडेंड यील्ड होगा, डिविडेंड यील्ड वो आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल सकता है, राइट। तो लेके आता हूँ कुछ अच्छे स्टॉक्स और डेफिनेटली मुझे लगता है ये जो चार स्टॉक्स है आपके पोर्टफोलियो होना चाहिए अगर आप इंडिया से प्यार करते हो, राइट। तो स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। कुछ भी समझ आएगा तो लाइक पक्का ठोक देना और पार्ट टू के नीचे कमेंट पक्का कर देना। दोस्तों आप स्क्रीन में देख सकते हैं ये कुछ स्टॉक्स है, ठीक है। इसका मैं पार्ट टू भी बनाने वाला हूँ, ठीक है। तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो पार्ट टू। और मैं एक इंस्टाग्राम पे एक सोर्स पेज है, ठीक है, जिन भाई का ये एक इंस्टाग्राम चैनल है, उन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर रखा था, मतलब ये इमेज बनाई थी। तो मैं आप क्या करूँगा, जो शोर्स सोर्स पेज होगा मैं नीचे लिंक दे, दे दूँगा, आप वहाँ से एक बार चेकआउट कर लेना, ठीक है। और पक्का उनको फॉलो करना इंस्टाग्राम पर। तो दोस्तों बोल देना चाहता हूँ वीडियो शायद मे भी थोड़ा लंबा हो सकता है, इसलिए प्लीज़ वीडियो को अंत तक देख लेना, राइट। स्टॉक का नाम शेयर करने के बाद कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे, उसके बाद शेयर करूँगा कंपनी का चार्ट व्यू। तो डेफिनेटली वीडियो अंत तक देखना। तो दोस्तों हमारा जो पहला स्टॉक है वो एक बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक है। स्टॉक का नाम आप स्क्रीन में देख सकते हो, UCO Bank. काफ़ी पुराना बैंक है दोस्तों। एंड अगर बात करते हैं कंपनी के मार्केट कैप की, मतलब बैंक का कितना मार्केट कैप है, सोलह हज़ार आठ सौ अट्ठावन करोड़ का मार्केट कैप है। एंड अगर बात करें स्टॉक के ऑल टाइम हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। साथ में दोस्तों आप देख सकते हो बुक के आसपास, अपनी जो उसकी बुक वैल्यू है उसके आसपास आपको देखने को मिल सकता है। बात करें डिविडेंड यील्ड, दोस्तों आपको एक स्टॉक डिविडेंड यील्ड नहीं दे रहा है, साथ में आर ओ सी भी ठीक ठाक निकल के आता है थ्री परसेंट के आसपास। अगर बात करें दोस्तों, नीचे लेके चलता हूँ, प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज हुई है, राइट। साथ में अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रहा है। अब बात करते हैं कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स की। दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी के मार्च 2021 की अर्निंग्स आ चुकी है, पैंतीस सौ छियासठ करोड़ के आसपास का सेल्स देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट की अगर मैं बात करता हूँ तो कंपनी ने 80 करोड़ का प्रॉफिट दिया है, जो लास्ट क्वार्टर में 35 करोड़ था। मतलब कंपनी का जो प्रॉफिट है लगातार उसमें आपको एक अच्छा खासा इंक्रीज देखने को मिल रहा होगा। अगर बात करते हैं प्रॉफिट लॉस लास्ट 10 साल की, दोस्तों आप देख सकते हो जो कंपनी का रेवेन्यू है मार्च और इक्कीस में चौदह हज़ार चार सौ चालीस करोड़ के आसपास देखने को मिलता है, जो लास्ट ईयर पंद्रह हज़ार करोड़ से ऊपर का देखने को हमें मिलता है। अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की तो दोस्तों आप देख सकते हो करंटली कंपनी प्रॉफिटेबल हो चुकी है, साथ में लास्ट पाँच साल से कंपनी लॉस मेकिंग में थी, राइट। एंड दोस्तों अगर बात करते हैं कंपनी के बैलेंस शीट की, तो दोस्तों आप देख सकते हो कंपनी के जो रिजर्व है दस हज़ार करोड़ के आसपास के रिजर्व है। एंड कंपनी का जो लोन है थोड़ा ज़्यादा है, आपको पता है बैंकिंग स्टॉक है तो डेफिनेटली लोन तो उनके पास होगा। कैश फ्लो की अगर बात करते हैं तो पाँच हज़ार सात सौ चौरानवे करोड़ के आसपास का कैश फ्लो है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं तो प्रमोटर्स का मतलब president of President of India की होल्डिंग ऑलमोस्ट 95% निकल के आती है और डीआईएस की होल्डिंग एक परसेंट है और पब्लिक की होल्डिंग थ्री परसेंट है। दोस्तों आप देख सकते हो ये कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस है जिसमें कंपनी लॉस मेकिंग थी लेकिन मार्च और इक्कीस में कंपनी प्रॉफिट में कन्वर्ट हो रही है। तो डेफिनेटली दोस्तों अगर ऐसे प्रॉफिट कंपनी लगातार देते रहेगी तो डेफिनेटली फ्यूचर में जो स्टॉक का प्राइस है जो अभी ट्रेड कर रहा है पंद्रह रुपये सोलह रुपये के आसपास, ये आपको तीस रुपये और पैंतीस रुपये भी मिल सकता है। तो अब दिखाता हूँ स्टॉक का चार्ट व्यू। दोस्तों आप देख सकते हैं यूके यूके बैंक का मैंने चार्ट खोला हुआ है। एंड दोस्तों स्टॉक अगर सोलह रुपये अस्सी पैसे के ऊपर एक बार अगर चले जाता है तो स्टॉक में जो तेज़ी आपको देखने को मिलेगी स्टॉक में जो आपने आज तक नहीं देखी होगी। अगर सोलह रुपये अस्सी पैसे के ऊपर क्लोज कर देता है तो स्टॉक में डेफिनेटली काफ़ी बड़े टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं पच्चीस रुपये और तीस रुपये के आसपास के। अगर स्टॉक ने अभी तक आपने होल्ड किया तो दोस्तों आप होल्ड करके रख सकते हो, क्योंकि स्टॉक का पंद्रह रुपये पचास पैसे एक स्टॉप वो है रेजिस्टेंस एरिया। स्टॉक लगातार अपने रेजिस्टेंस एरिया को टेस्ट करने के बाद नीचे गिरने में लगा है। एंड दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बीच में ट्रेड कर रहा है। ये रेजिस्टेंस है पंद्रह रुपये तीस पैसे साथ में सपोर्ट के की तरह काम कर रहा है। तो दोस्तों ये स्टॉक डेफिनेट दोबारा से नीचे गिरेगा, नीचे गिरने के बाद आपको एक बाय मिल सकता है अराउंड बारह रुपये साढ़े बारह रुपये के आसपास। स्टॉक काफ़ी मुझे अच्छा लग रहा है बाय करने के लिए, लेकिन आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा कि ये छोटा सा स्टॉप लॉस निकल के आता है साढ़े दस रुपये के आसपास। और दोस्तों डेफिनेटली इस बार अगर ये स्टॉक ऊपर जाएगा तो ये दोस्तों डेफिनेट सोलह रुपये अस्सी पैसे को ब्रेक कर सकता है और ब्रेक नहीं करेगा बल्कि इसके ऊपर क्लोज करेगा और आपको पच्चीस रुपये और तीस रुपये के टारगेट बहुत जल्द स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। अब बढ़ते हैं हमारे दूसरे पेनी स्टॉक की तरफ जिसको President of India ने अभी तक होल्ड किया हुआ है या ऑन किया हुआ है, तो देख लेते हैं। दोस्तों हमारा जो दूसरा पेनी स्टॉक है उसका नाम है इफ्की लिमिटेड, ठीक है। ये इंडिया ये ऑपरेट्स करता है India and single segment of financing, right. Company का मार्केट कैप दो हज़ार नौ सौ करोड़ के आसपास का है, चौदह रुपये के आसपास अभी आपको ट्रेड करते हुए मिल सकता है। बात करते हैं बुक वैल्यू, तो स्टॉक अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में आपको मिल रहा है, राइट। आर ओ सी सब कुछ आपको नेगेटिव देखने को मिलेगा। साथ में कंपनी प्रमोटर होल्डिंग इंक्रीज हुई है, राइट। बस यही आपको देखने को मिलेगा। साथ में क्वार्टरली रिजल्ट्स कंपनी के इतने अच्छे नहीं है दोस्तों, देख सकते हो मात्र छः करोड़ की कंपनी ने सेल्स दिखाई है। अगर बात करते हैं नेट प्रॉफिट की तो कंपनी लॉस मेकिंग में है दोस्तों, देख सकते हो ये रहा, लगातार लॉस मेकिंग कंपनी है। अगर बात करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस, मतलब लास्ट दस साल में कैसा रहा है कंपनी ने कामकाज कैसा किया, तो सब देख सकते हो कंपनी की सेल्स लगातार गिर रही है। साथ में अगर बात करें नेट प्रॉफिट की तो सब देख सकते हो कंपनी ने इस ईयर उन्नीस सौ बयालीस करोड़ के आसपास का लॉस दे चुका है, तो मतलब ऑलमोस्ट लॉस मेकिंग कंपनी आप बोल सकते हो इसको। एंड उसको अगर रिजर्व की बात करते हैं अठारह सौ बयालीस करोड़ के आसपास का रिजर्व है और साथ में कंपनी के पास ग्यारह हज़ार करोड़ के आसपास का डेट है। इसका मतलब कंपनी अपना डेट रिड्यूस तो कर रही है एटलीस्ट। बस कैश फ्लो की बात करते हैं तो कंपनी के पास सात सौ अट्ठानवे करोड़ के आसपास कैश फ्लो है। बात करते हैं अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो जैसे आपको पता है president of, President of India की होल्डिंग स्टॉक में सिक्सटी वन परसेंट निकल के आती है। साथ में एफ I I की होल्डिंग भी टू परसेंट है, साथ में हमारे डी I S की होल्डिंग भी nine point eight eight percent निकल के आती है, साथ में पब्लिक की होल्डिंग ट्वेंटी सिक्स परसेंट है। दोस्तों आप देख सकते हो एक लॉस मेकिंग कंपनी है और ये जो स्टॉक है हमारे एफ I I's और डी I S ने अभी तक होल्ड करा हुआ, साथ में President of India ने भी स्टॉक में होल्ड करा हुआ। बात करें स्टॉक के चार्ट व्यू की तो दोस्तों आप देख सकते हो ये रहा। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसकी जो स्टॉक है आपका लगातार एक हाई राइज का पैटर्न बना रहा है। एंड दोस्तों देख सकते हो स्टॉक लगातार एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। अगर बात करता हूँ स्टॉक का मैं, एक अच्छा खासा स्टॉक में एक रजिस्टेंस फेस हुआ है, ये रहा, ठीक है, रजिस्टेंस फेस करने का स्टॉक नीचे गिरा है। एंड दोस्तों स्टॉक अभी एक कप एंड हैंडल पैटर्न बनाने का फॉर्मेशन कर रहा है, बना रहा है, राइट। अगर स्टॉक को मैं बात करता हूँ, अगर आपने स्टॉक को होल्ड किया तो आप स्टॉक को होल्ड कर सकते हो जब तक ये स्टॉक दस रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है। जब तक स्टॉक दस रुपये के ऊपर है स्टॉक को आप होल्ड कर सकते हो पच्चीस रुपये तीस रुपये के टारगेट के लिए। अब बढ़ते हैं हमारे तीसरे पेनी स्टॉक की तरफ जिसका नाम है, अब तीसरा स्टॉक है वो भी एक पंजाब एंड सिंध बैंक करके है, राइट। दोस्तों इस स्टॉक को भी आप नज़रों में रख सकते हो। आठ हज़ार एक सौ छियासी करोड़ के आसपास का मार्केट कैप हमें देखने को मिलता है। साथ में प्राइस जो मिल रहा है बाईस रुपये और बीस रुपये के आसपास, बीस रुपये के आसपास ट्रेड होते हुए आपको दिख जाएगा, राइट। कंपनी आपको डिविडेंड नहीं दे रही है। साथ में अगर बात करते हैं आ, सब कुछ स्टॉक में आपको नेगेटिव देखने को मिलेगा, ठीक है। नीचे लेके चलते हैं कंपनी का प्रॉफिट की एक बार देख लेते हैं। तो मार्च में कंपनी की अर्निंग सोलह सौ करोड़ के आसपास थी। साथ में कंपनी का नेट प्रॉफिट की मैं बात करता हूँ तो एक सौ इकसठ करोड़ के आसपास का कंपनी ने प्रॉफिट दिखाया है इस बार, लेकिन लास्ट दो तीन साल में कंपनी लॉस मेकिंग है। अगर बात करते हैं लास्ट कुछ साल की परफॉर्मेंस ईयरली बेसिस में तो आप देख सकते हो कंपनी लॉस मेकिंग है। आप देखते हो कंपनी लगातार लॉस आपको दे रही है। बैलेंस शीट की बात करता हूँ तो रिजर्व फोर्टी थ्री हंड्रेड करोड़ के आसपास का, साथ में कंपनी का डेट नाइन्टी एट थाउजेंड करोड़ के आसपास का है। कैश फ्लो की बात करते हैं कंपनी के पास नेगेटिव कैश फ्लो है। अगर President of India की बात करते हैं कि शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है तो एट्टी नाइन्टी सेवन परसेंट के आसपास का स्टेक इन्होंने ऑन करा हुआ है और मात्र जो पब्लिक और डीआईएस की होल्डिंग है वन और टू परसेंट के आसपास निकल के आती है। तो आप देख सकते हो ये तीसरा पेनी स्टॉक था जिसमें नाइन्टी सेवन परसेंट के आसपास हमारे President of India ने इस पेनी स्टॉक को ऑन किया हुआ है। अब बढ़ते हैं हमारे चौथे पेनी स्टॉक की तरफ जिसका नाम है अगर मैं बात करता हूँ पीएसपी स्टॉक के, पंजाब एंड सिंध बैंक के चार्ट पैटर्न की, दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक एक अच्छा खासा फ्लैग पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। अगर स्टॉक अपना बाईस रुपये पचास पैसे या तेईस रुपये के ऊपर क्लोज कर देता है तो डेफिनेटली स्टॉक में बहुत बड़ी तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। अगर आपने स्टॉक को अभी तक होल्ड होल्ड किया हुआ है तो आप दोस्तों स्टॉक को होल्ड कर सकते हो जब तक ये स्टॉक पंद्रह रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा है। जब तक स्टॉक पंद्रह रुपये के ऊपर है स्टॉक में कोई दिक्कत नहीं है। आपको जैसे पता है भैया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्टॉक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पैसा लगा हुआ है, तो डेफिनेटली फ्यूचर में कुछ ना कुछ स्टॉक के बारे में निकल के आएगा। जैसा आपको पता है आजकल प्राइवेट हो, होने वाले जो बैंक्स हैं हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बैंक्स हैं मोस्टली प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। तो मुझे लगता है फ्यूचर में अगर ऐसी कोई न्यूज़ आती है तो ये भी प्राइवेटाइजेशन प्राइवेटाइजेशन की तरफ आ सकता है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक में आप नज़र रख सक नज़र रख सकते हो। पंद्रह रुपये के ऊपर अगर ट्रेड कर रहा है तो आप स्टॉक को होल्ड करो और स्टॉक में काफ़ी बड़ी तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है, क्योंकि रीज़न आपको बता चुका हूँ जो हमारे गवर्नमेंट बैंकिंग है, गवर्नमेंट सेक्टर के बैंक है, बहुत जल्द प्राइवेटाइजेशन होने वाला है उनका मोस्टली। जैसे एक नाम आया था आईओबी का नाम आया था और आपका महाबैंक का नाम आया था। तो ये कुछ बैंक्स है जिनका सबसे पहले करा जाएगा, उसके बाद ये छोटे छोटे जो बैंक्स है इनको भी करा जाएगा। अब बढ़ते हैं हमारे चौथे पेनी स्टॉक की तरफ, इसका नाम है, तो इस इस कंपनी के बारे में तो हर व्यक्ति जानता ही होगा, Mahanagar telephone Nigam limited M T N L, right. तो सब देखो तेरह सौ तिहत्तर करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। अभी जो प्राइस मिल रहा है आपको बीस और इक्कीस रुपये के बीच के आसपास मिलेगा। चौबीस रुपये का स्टॉक का हाई है। नीचे लेके चलता हूँ दोस्तों, देखते हो लॉस मेकिंग कंपनी होगी, राइट। अगर बात करते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स की तो देखिए दोस्तों कंपनी ने ऑलमोस्ट छः सौ दो करोड़ के आसपास का लॉस दिया है, लगातार लॉस दे रही है। अगर बात करते हैं लास्ट दस साल की परफॉर्मेंस तो कंपनी लॉस मेकिंग है, ठीक है। आप देखते हो ये रहा लॉस मेकिंग कंपनी है। अगर बात करते हैं बैलेंस शीट की तो आप देखते हो कंपनी का जो रिजर्व है चौबीस सोलह हज़ार करोड़ के, के रिजर्व नेगेटिव है, साथ में लोन लगातार बढ़ रहा है। कैश फ्लो की बात करते हो नेगेटिव कैश फ्लो है। अगर बात करता हूँ शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो हमारे जो President of India है उनकी जो होल्डिंग स्टॉक में निकल के आती है 56% के आसपास निकल के आती है। डीआईएस की होल्डिंग 14% है, साथ में हमारे पब्लिक की होल्डिंग 29% निकल के आती है। अब बात करते हैं स्टॉक के चार्ट व्यू की, तो दोस्तों देख लो एक बार स्टॉक का चार्ट व्यू हमें क्या कह रहा है। तो आप देख सकते हो एम टी एन शेयर का मैंने चार्ट खोला हुआ है। एंड दोस्तों देखिए स्टॉक में एक अच्छी खासी तेजी आज देखने को मिली है, बाईस सौ अस्सी पैसे ट्रेड कर रहा है। दोस्तों मेरा मानना है स्टॉक ये अपना नेक्स्ट सजेशन जो निकल के आता है स्टॉक का I think चौबीस रुपये के आसपास, अगर चौबीस रुपये के ऊपर स्टॉक क्लोजिंग कर देता तो स्टॉक में आपको बहुत बड़ी तेजी देखने को मिलेगी, जो स्टॉक को तीस रुपये और पैंतीस रुपये तक लेके जा सकता है। लेकिन अगर आपने स्टॉक को अभी तक होल्ड किया तो मैं बोलूँगा स्टॉप लॉस लगाइए, मात्र एक छोटा सा स्टॉप लॉस है बीस रुपये के आसपास, बीस रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस लगा के आप तीस रुपये और पैंतीस रुपये के आसपास के टारगेट के इंतजार कर सकते हो। लेकिन स्टॉक का जो रेजिस्टेंस है चौबीस रुपये, इसके ऊपर स्टॉक को एक बार क्लोज करना पड़ेगा, उसके बाद हमें तीस रुपये पैंतीस रुपये के टारगेट फ्यूचर में स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों ये थे आपके President of India के कुछ Penny Stocks जो उन्होंने अभी तक होल्ड करे हुए हैं, राइट, जो ये ऑन करती है। अगर आप चाहते हो कि मैं इसका पार्ट टू बनाऊँ, right, best penny stocks of President of India under ten, under तीस rupees, under forty rupees, under fifty rupees, under sixty rupees, under seventy rupees, तो आप नीचे कमेंट कर, कर सकते हो। डेफिनेटली मैं President of India का का जो पोर्टफोलियो स्टॉक्स होंगे आपके साथ शेयर करने में मुझे मज़ा आ जाएगा। तो आप नीचे कमेंट करके डेफिनेटली बोल सकते हो सर पार्ट टू बनाइए और सभी के सभी स्टॉक्स आप शेयर कीजिए। तो डेफिनेटली इसका पार्ट टू आने वाला है, तो आप इंतजार कर सकते हो। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, see you.